असलाम व्लेकुम स्टूरेंट आज हमारा इंग्लिश बीका फर्स लेक्चेर है सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे ऐसे लिखना तिक है ऐसे का नेम है my best friend my friend my best friend इसके लिए क्या है कि अगर आप वोई है आप फर्स वाला ऐसे रिटन करेंगे ठीक है अब हम इसकी रिटिंग कर लेते हैं यह इस एहमद वो एहमद है यह इस एलिटल बॉइ वो लंबा लड़का है यह इस माई फ्रेंड वो मेरा दोस्त है यह इस इन क्लास टू वो जमात दो में है I like him very much, मैं इसे पसंद करता हूँ He is good dear, वो अच्छा खिलाडी है He lives in the Kent, वो केंट में रहता है He is my class fellow, वो मेरा हमजमात है His mother is a teacher, उसकी वालदा मौलमा है He is a very good student, वो बहुत अच्छा तालब इल्म है His father is an army officer, उसके वालद army officer है अब आपने अपनी copies के ओपर Format ready करना है Essay का name लिखना है Date लिखना है, आपने 1st June 2020 और अगर आप boy हैं तो आप First वाला essay लिखेंगे He वाला Okay, शुनी समझा आगी यहां तक आपको अब हम next पढ़ लेते हैं Next की reading करते हैं Next में क्या है My best friend, the uses of she and her Okay, अगर आप girl हैं तो आप second वाला लिखेंगे She is Shima, वो Shima है Shima की जगह आपको यह और भी name लिख सकती है She is Saira, जो भी आपके friend है आपने उसका name लिखेंगे देना है She is my friend, वो मेरी सहेली है She is in class 2, वो दूसरी जमात में है I like her very much, मैं उसे बहुत पसंद करती हूँ She lives in the city, वो शहर में रहती है She is a very nice girl, वो बहुत नफीच लगी है Her father is a banker, उसका वालिद बेंक में है Her mother is a teacher, उसकी वालिदा मौलमा है She studies in my class, वो मेरी जमात में पढ़ती है Her house is neat and clean, उसका घर साफ सुतरा है अब आपने भी format ready करना है, उसके बाद essay की hiding देनी है essay का name लिखना है, my best friend Then आपने English वालि लाइन्स लिखनी है टीक है, उड्डू वालि लाइन्स नहीं लिखते है Just वो आपको translate करके बताने के लिए थी ठीक है, आपने English की लाइन्स जो है, वो अपनी copies के उपर लिखनी है ठीक है झांना है झांना झांना है झांना है